अरे ये पुलीस का कार्ड है पेसंजर है तो उतारो उसको ए मेम सा बहार निकल गोपी कमाण कमाण सिद सिद किशिन किशिन बेटे कहां गायब हो गया था इतने दिन तू तो कहके गया था कि एक महने में लौट आउंगा आज कितने दिन हो गया बेटे चन्दा अब ये क्या चक्कर है ये ये मेरा बेटा किशन है ये किशन है बेटी नहीं ये गोपी है माजी ये किशन है बेटी चन्दा मेरी मा सच बोल रही है मैं उसका बेटा किशन हूं फिर वाट चन्दा, वाय दोन्ट चुंध अंदर्स्टेंड, यह मेरी माँ है हम मा, यह मेरी बीवी, चंदा बीवी, तुन्हे शादी कप कर ली ? आज साल होगे माँ यानि कि तुन्हे जेल में शादी कर ली ? हाँ, जेल माँ, जेल में कभी ऐसी बीवी मिली है अब मैं सारत का वीडियो के सट उतार कर किशन को बेजूंगा किशन की चौबीस खंटे के अंदर अगर उसने आपने आपको मेरे हावाले नहीं किया तो उसकी मा की खेरियत नहीं और फिर अपनी मा को बचाने के लिए पोसी देया के गोपी के पाव पड़ेगा यूर टू गुड गोपी तुम्हारा दिमाग बित मुसीबत नहीं चलता है लेकिन नेक बात बताओ ये काला कपड़ा क्यों बोलो बोलो बहुत बड़ा पॉइंट है चंदा अगर किशन को पता चला कि उसकी मा कैद में है हमें मार कर वो अपनी मा को छुड़ा ले जाएगा ये काली चादर इसलिए लगा ही है ताके बैक्राउंड का पता ही नहीं चले यह सुपाब गोपी ऐसी आइडिया तो पुलीस आलों के दिमाग में होती है अच्छा तुम वो लाइट पकड़ो और मैं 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 शूटिंग शूरू करता हूँ चंदा अरे चंदा चंदा कहा गई भाग गई अरे जक्कन तो खोलो गोपी डार्लिंग आयो सारी है आ यह रही यह मैडम यू मूल लटका कर खड़ी रहोगी तो किशन क्या खाग दरेगा यू समझो कि मैं तुम्हें कोई चाकु देके माद ना रहा हूँ दरो चल चंदा डरो ना प्लीज मेरा काम हो जाएगा कौन है बैग हूँ दरोजा खोल अरे ना लायक एक बच्चा पैदा कर लिया फिर भी दीन दहारे दरोजा बन करके कड़ी लगा लेती है आसपास वाले खिली नहीं उडाएंगे कितनी बार समझाया पर शरमी नहीं आती है क्या जिता जानकी तु शहर कब आई और यह क्या तुम्हें इस तरह बांद कर क्यों रखा है इसे मत कोल मा मत कोल तु चुप रहे मा इसका भी एक बेटा है जो हुबहु मेरे जैसा है मैं सब जानती हूँ चानकी यह क्या हो रहा है यह कहरा यह किशन नहीं गोपी है और तुम भी इसका साथ दे रही हो यह ठीक कह रहा है किशन नहीं मेरे बेटा गोपी है लेकिन गोपी भी तुम्हारे ही बेटा है किशन का जुडवा भाई जुडवा भाई मा, यह क्या तु हिंदी फिल्मों की तरफ फ्लाश बैक में कहानी सुनाने जा रही है यह कहानी नहीं सच्चा ही है गीता तुम्हें याद है तुम्हारी जचकी मैंने की थी हाँ जब मैं तुम्हारे पहले बेटी को नैला रही थी तुमने एक दूसरे बेटे को भी जनम दिया तुम बेहोश थी और मैं जानती थी कि जिन मुश्किलों में तुम थी दोनों बेटों की परवरिश नहीं कर सकती थी मैं बेवलाद थी गीता एक मां की सुए हुई ममता जा गई और मैं तुमारे बड़े बेटे को उठा कर अपने साथ ले आई